दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने रिव्यू किया था हीरो फोटोन का, बट उसकी प्राइसिंग जाती है एक लाख से ऊपर। अगर आपका बजट एक लाख से नीचे है तो ये वीडियो आपके लिए हो सकता है। ये स्कूटर भी आता है हीरो की तरफ से, नाम है इसका ऑप्टिमा सी एक्स। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kamlesh Bhadana और आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम बात करेंगे hero optima cx की सब्सिडी कितनी होने वाली है, वारंटी किस हिसाब से है, इसकी टॉप स्पीड कितनी है, साथ में रेंज कितनी निकल कर आएगी। शुरुआत कर लेते हैं की से। तो कुछ इस तरीके की आपको चाबियां दी गई हैं, दो चाबियां हैं और दो ही रिमोट है। इसके अंदर आपको एंटी थेफ्ट फीचर भी मिलेगा। पिछले रिमोट्स के मुकाबले इस बार इनका डिजाइन भी काफ़ी अच्छा है और मजबूत भी दिए गए हैं। चाबी को लगा देते हैं जगह पे और चलते हैं फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। वहां से हम चारों तरफ से वॉक राउंड करेंगे। अगर इसके आरपीएम की बात कर लें तो वैसे तो ब्लैक प्लास्टिक के अंदर ही दिए गए हैं, बट अच्छी विजिबिलिटी है। यहाँ पर जो हेडलाइट के ऊपर भी आपको ब्लैक कलर का टचअप मिल जाएगा। हेडलाइट के अंदर एलईडी बल्ब दिया गया है, जिसकी वजह से नाइट विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। फ्रंट पैनल पर सेंटर पर हीरो का लोगो है, साइड में आप स्टिकरिंग देख सकते हैं, इलेक्ट्रिक स्टिकरिंग है और हल्के फुल्के डिकोल्स दिए गए हैं। कलर ऑप्शन की बात करें तो व्हाइट कलर जो आप वीडियो में देख रहे हैं, इसके अलावा ब्लू कलर और मिल जाएगा। अब लिथियम पावर्ड का स्टिकर देख सकते हैं, इसका मतलब यहाँ पर आपको लिथियम आयन बैटरीज मिलती हैं। टर्न इंडिकेटर भी अच्छी पोजीशन के अंदर है और इनके अंदर आपको हेलोजन बल्ब मिलेंगे। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं, एल्युमिनियम एलॉय व्हील रिम मिल जाएगी। और अगर टायर की बात करें तो 90 बाई 90 का टायर मिलेगा 12 इंच की एलॉय व्हील रिम के साथ में, जो कि ड्यूल टोन के अंदर दी गई हैं। ट्यूबलेस टायर होने की वजह से आपको पंक्चर वगैरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है और अच्छी ब्रेकिंग के लिए आपको फ्रंट साइड में ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। फ्रंट साइड कवर कर ली है, अब आ जाते हैं लेफ्ट साइड की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं hero optima cx की लेफ्ट साइड आपके सामने है। सबसे ज़्यादा हीरो का बिकने वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर आप इसको कह सकते हैं। फुटबोर्ड की बात करें तो फ्लैट तो दिया गया है, बट सिलेंडर रखने जितनी जगह यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी। विन नंबर के लिए यहाँ पर स्पेस दिया गया है। एक प्लास्टिक की कैप को हटाकर विन नंबर चेक कर सकते हैं और दोबारा से कैप को लगा सकते हैं। चार्जिंग पॉइंट की बात कर लें तो वो आपको सीट के पास में ही मिल जाएगा। स्पेस के मामले में भी ऑप्टिमा आपको निराश नहीं करेगा। हैंडल के पास में भी अच्छा खासा स्पेस है, एक हुक भी मिल जाएगा। और अगर अंडर सीट स्पेस की बात करें तो एक अलग से लॉक दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको स्पेस दिया गया है। चार्जर की बात करें तो फोटोन के अंदर मेटल बॉडी के साथ में दिया गया था, बट ऑप्टिमा के अंदर आपको प्लास्टिक बॉडी के अंदर मिलेगा। बट इसके अंदर भी आपको सेम फीचर मिलेंगे ऑटो कट के साथ में। और बैटरी की बात कर लें तो आपको सिंगल बैटरी मिलेगी 51 वोल्ट और 30 एम्पियर के साथ में। लिथियम आयन बैटरी है, जिसकी वजह से यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस मिलने वाला है। अगर अंडर सीट स्पेस की बात करें तो चार्जर रख सकते हैं यहाँ पर, कोई छोटा मोटा सामान हो तो वो भी रख सकते हैं, बट इसके अंदर हेलमेट नहीं रख पाएंगे। फुल फेस हो या हाफ फेस, इतनी जगह नहीं दी गई है यहाँ पर। ये आप ऑप्टिमा का माइनस पॉइंट भी कह सकते हैं। चार्जर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको फोटोन के चार्जर की जैसे इंडिकेशन मिल जाएगा कि बैटरी कितना परसेंट बढ़ चुकी है, साथ में आपको फैन भी मिल जाएगा कूलिंग के लिए। अगर इसके टेक्निकल स्पेक्स की बात करें तो ये आता है सिक्स एम्पियर के आउटपुट के साथ में। इस चार्जर से बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए लगभग आपको चार से पाँच घंटे देने होंगे और एक बार फुल चार्ज होने के बाद में आप ऑप्टिमा से 65 टू 70 किलोमीटर तक की रेंज ले सकते हैं। इसके अंदर आपको डबल बैटरी का ऑप्शन भी मिल जाएगा, जिसके अंदर इसकी रेंज लगभग लगभग दुगनी हो जाती है। बैटरी और चार्जर को कवर करने के बाद में आ जाते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। तो ये फुल्ली डिजिटल दिया गया है। इसके अंदर आप बैटरी के परसेंटेज चेक कर सकते हैं, इसमें आप गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं, ओडोमीटर रीडिंग चेक कर सकते हैं और हेडलाइट की जैसे यहाँ पर भी आपको ब्लैक इंसर्ट्स मिल जाएंगे। बट फिर भी कुछ चीज़ों की कमी देखने को मिलेगी, जैसे यहाँ पर टर्न बाय टर्न नेविगेशन नहीं है, साथ में डिस्टेंस टू एम्प्टी जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर, वो चीज़ भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। अगर स्विचेस की बात कर लें तो क्वालिटी अच्छी है और यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको high beam, low beam, horn, turn indicator और रिवर्स के लिए और क्रूज कंट्रोल के लिए स्विचेस मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है आपको। राइट साइड में यूएसबी पोर्ट दिया गया है जहाँ से आप मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हैं और इसके अंदर पानी मिट्टी ना जाए उसके लिए रबर की कैप दी गई है। और ऊपर देखेंगे तो आपको हेडलाइट ऑन ऑफ के लिए भी स्विच मिल जाएगा। दोस्तों मैक्सिमम चीज़ें कवर कर रहे हैं वीडियो के अंदर, बट फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट कर देना, उसका मैं रिवर्ट कर दूंगा। साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों मिलेंगे आपको यहाँ पर। अगर प्लेन राइडर फुटरेस्ट की बात करें तो बॉडी फिटेड भी है और साथ में एसेसरीज के अंदर भी मिल जाएगा। हीरो ऑप्टिमा के अंदर आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, सी एक्स जो कि सिंगल बैटरी के अंदर आता है जो इस वीडियो में देख रहे हैं, और दूसरा है ई आर जो डबल बैटरी के साथ में आता है। अगर आपके कमेंट आते हैं तो उसका भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। सस्पेंशन की बात करें तो ड्यूल कोल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं और इसकी जो मोटर है वो फिट है रियर टायर व्हील हब के अंदर, जो आती है 550 वोट के साथ में। टायर आपको जैसे फ्रंट में दिया गया था 90 बाई 90 का, वो ही साइज का आपको रियर साइड में भी मिलेगा। और सेफ्टी के लिए यहाँ पर देखेंगे कुछ रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं। ऑप्टिमा के अंदर जो 550 वाट की मोटर दी गई है उसकी पावर से इसकी टॉप स्पीड होने वाली है 45 टू 50 किलोमीटर पर आवर के अंदर। सीट एक अच्छी लंबाई के साथ में है और इसी के पास में आपको एक मेटल का ग्रिप हैंडल मिल जाएगा जो काफी मजबूत है। अगर रियर साइड प्रोफाइल की बात कर लें तो यहाँ पर टेल लैंप कंबाइंड दिया गया है, इसी के अंदर टर्न इंडिकेटर है और सारा सेटअप हेलोजन बल्ब के साथ में आता है। टेल लैंप के नीचे की तरफ जो रियर मडगार्ड है वहां पर नंबर प्लेट लाइट और रिफ्लेक्टर भी मिलेगा। अगर वारंटी की बात करें तो फोटोन की जैसे ऑप्टिमा सी एक्स के अंदर भी आपको मोटर, चार्जर, बैटरी और कंट्रोलर चारों चीज के ऊपर तीन साल की वारंटी मिलती है, वो भी अनलिमिटेड किलोमीटर के साथ में। फाइनली बात कर लेते हैं ऑप्टिमा सी एक्स की प्राइसिंग और सब्सिडी की। तो यहाँ पर जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है इक्यानवे हज़ार एक सौ नब्बे रुपये, सब्सिडी के रहेंगे चौबीस हज़ार रुपये। अगर सब्सिडी का अमाउंट हटा देते हैं तो कस्टमर एक्स शोरूम प्राइस रहती है सड़सठ हज़ार एक सौ नब्बे रुपये और आर टी ओ के आपको तीन हज़ार रुपये देने रहेंगे, इंश्योरेंस के देने रहेंगे चार हज़ार चार सौ अट्ठानवे रुपये आर एस जो होता है रोड साइड असिस्टेंस, इसके रहेंगे इक्कीस सौ रुपये और एसेसरीज की कॉस्ट आती है तीन हज़ार सात सौ सत्तानवे रुपये। तो यहाँ पर जो ऑन रोड प्राइस निकल कर आती है वो है अस्सी हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये। अब मैंने जो ये प्राइसिंग बताई है वो राजस्थान की है, तो हो सकता है अदर स्टेट में थोड़ी बहुत प्राइस फ्लक्चुएट करे। तो दोस्तों ये था आज का video Hero Optima C X single battery variant के ऊपर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.